स्टूडेंट, आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है, क्योंकि दोस्तों हम लोग बात करने वाले इस वीडियो के अंदर मिशन चंद्रयान 1 2 3 के बारे में 50 मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक के MCQ question के ऊपर बात करेंगे फ्रेंड्स, जहां से कि आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे। दोस्तों थोड़ा सा बात कर लेते हैं टाइप्स ऑफ क्वेश्चन, क्वेश्चन का टाइप के बारे में कि कैसे कैसे मैं प्रश्न आप सभी के इस क्वेश्चन वीडियो के अंदर बताने वाला, क्योंकि आप सभी इससे पहले कई सारे वीडियो देख चुके होंगे, हमको ये पता है। लेकिन दोस्तों इस वीडियो के अंदर ऐसे ऐसे प्रश्न लिए गए हैं जो कि आप सभी शायद ही देखे होंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर तो पहला तो जानते हैं कि चंद्रयान मिशन को कब लॉन्च किया, इसके भी बारे में बात करेंगे डिटेल्स में हम लोग। chandrayan 3 को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया, ये भी प्रश्न को देखेंगे, ठीक है ना। और सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र किस राज्य में स्थित है, इस क्वेश्चन को इंपोर्टेंट कर लीजिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है ना। अगले टाइप्स क्वेश्चन है कि chandrayan 3 अभियान भारत का कौन सा अभियान रहेगा, ये आप सभी को पता है। chandrayan 3 लॉन्च करने के पहले आर के मिशन समझौता पर हस्ताक्षर किया, ये दोस्तों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन को आप सभी देख करके जाइएगा कि किसने इस पर हस्ताक्षर किया था मिशन chandrayan 3 के लिए और कब किया था, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है ना। अगले कहा है कि chandrayan 3 परियोजना के निदेशक कौन है, ये भी इंपॉर्टेंट है। मिशन chandrayan 3 के परियोजना के निदेशक कौन है, ये भी इंपॉर्टेंट है। 2 के chandrayan 3 किसके अध्यक्षता में लॉन्चिंग की गई, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इस सारे प्रश्नों को आप सभी देखकर ही जाइएगा क्योंकि मैं इस वीडियो में आप सभी को इन सारे प्रश्नों के बारे में बताने वाला हूँ। अगला कि किसने moon of man, moon man of India के नाम से जाना जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चंद्रयान 2 को कब लॉन्च किया गया, ये भी इंपॉर्टेंट है। chandrayan 3 को किसने लॉन्च किया, chandrayan mission 2 लैंडर का क्या नाम है, चंद्रयान का चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी की अपेक्षा कितनी है, नील आर्मस्ट्रॉन्ग किस अंतरिक्ष यान की सहायता से चंद्रमा पर पहुंचा था। ये क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए कि कौन से चंद्र चंद्रयान की सहायता से ये पहुंचा था चंद्रमा पर। पृथ्वी की सतह से चंद्रमा कितना भाग दिखाई देता है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। रॉकेट वुमन ऑफ इंडिया के नाम से किन्हें जाना जाता है। इन सारे प्रश्नों को बारे में जानने के लिए आप सभी वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा क्योंकि सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड आप सभी के लिए लिए गए हैं। दोस्तों नॉर्मल क्वेश्चन आप भी जानते हैं कि मिशन chandrayan 3 को कब लॉन्च किया, किसने लॉन्च किया, कहां से लॉन्च किया गया, ठीक है ना। लेकिन इसमें और अलग तरीके से डिफरेंट भी प्रश्न आप सभी के लिए लाए गए हैं। फर्स्ट प्रश्न को और बात करते हैं, कर रहा है कि chandrayan मिशन 3 को कब लॉन्च किया गया। दोस्तों अभी आप सभी को ये डेट पता होगा, लेकिन यही साल दो साल बाद आप सभी को ये डेट पता नहीं रहने वाला, ठीक है ना। राइट आंसर हो जाएगा, आप सभी को पता है कि 24 जुलाई 2023 को रॉकेट को लॉन्च किया गया है, ठीक है ना। अगले प्रश्न को बात करते हैं, प्रश्न नंबर 2, chandrayan 3 को किस रॉकेट की सहायता से लॉन्च किया गया था? तो chandrayan 3 की बात करें फ्रेंड्स की किस रॉकेट की सहायता से लॉन्च किया गया है, तो G S L V, G S L V mark three से इसे लॉन्चिंग किया गया है chandrayan 3 को। अगले प्रश्न की ओर बात करेंगे, प्रश्न नंबर, अ, अ, थ्री। प्रश्न नंबर थ्री करा है कि chandrayan 3 को किस अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया था? तो chandrayan 3 को फ्रेंड्स किस अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्चिंग किया गया था? तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्चिंग किया गया था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न अभी बचा हुआ है दोस्तों, तो वीडियो को प्लीज स्किप मत कीजिएगा, एंड तक जरूर देखिएगा। फोर नंबर प्रश्न कर रहा है कि सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? इंपोर्टेंट प्रश्न हो जाता है ये, ठीक है ना, ये बार बार एग्जाम में पूछेगा। आंध्र प्रदेश हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, प्रश्न नंबर फाइव, chandrayan 3 अभियान भारत का चंद्रमा के लिए कौन सा मिशन रहेगा? करें कि chandrayan 3 अभियान भारत का चंद्रमा के लिए कौन सा मिशन रहेगा? तो आप सभी को पता है कि तीसरा लगा है तो तीसरा ही होगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, प्रश्न नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन chandrayan 3 अभियान का हिस्सा नहीं होगा? ये भी प्रश्न दोस्तों इंपॉर्टेंट है, कौन सा नहीं होगा? तो ऑर्बिटल नहीं होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ऑर्बिटल। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, प्रश्न नंबर एट। प्रश्न नंबर एट आप सभी का कह रहा है कि भारत ने चंद्रमा chandrayan 3 लॉन्च से पहले ट्रेन में समझा, सॉरी यहाँ पर ट्रेन नहीं होना चाहिए था, यहाँ पर होना चाहिए दोस्तों, आपसे मैं बता देता हूँ कि आर्किटिक आर आ, ऐसे रहेगा ये वाला आर आर्टेमिस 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 रहेगा फ्रेंड्स में समझौता पर हस्ताक्षर की आर्मेटेस समझौता पर कब किया गया? ये क्वेश्चन आप सभी का इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है और ऐसे प्रश्न दोस्तों और आप सभी के लिए लिए गए हैं, ठीक है ना। ये प्रश्न सबसे इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जितना बोला जाए उतना कम है क्योंकि ये एग्जाम में पूछेगा ही पूछेगा। राइट आंसर हो जाएगा 2020, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, ट्वेंटी नाइन नंबर प्रश्न करें, आर्टेमिस आर्टेमिस समझौता निम्नलिखित में से किस शांतिपूर्ण खोज से संबंधित है? यह समझौता आ, किसके लिए है? तो दोस्तों ये आ, किसके लिए हो जाएगा? तो ये समझौता दोस्तों आप सभी को पता होगा किसके लिए होना चाहिए, चंद्रमा के लिए, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा चंद्रमा।
पैसे गिने आवेला
अगला प्रश्न दोस्तों दस नंबर, यदि chandrayan 3 चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक सफलतापूर्वक उतर जाता है तो यह उपलब्धि हासिल करने वाला भारत का कौन सा देश बन जाएगा? तो ये दोस्तों तीसरा बन जाएगा। कई देशों ने दोस्तों चंद्रयान पर उतरा है, लेकिन ये दक्षिणी भाग पर उतरने वाला भारत पहला हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न पर बात करते हैं इलेवन नंबर, chandrayan 3 मिशन के परियोजन, परियोजना निदेशक कौन है? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और आप सभी के लिए वीवीआई हो जाता है, लिख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट इस, इस क्वेश्चन का जरूर लीजिएगा क्योंकि यहाँ से प्रश्न एग्जाम में बनेगा ही बनेगा, ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का पी वीरमु वीरमुथुवेल, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों बारह नंबर, चंद्रयान वन मिशन के परियोजना निदेशक का क्या नाम है? दोस्तों तीसरा के बात के लिए आप पहले के बारे में बात करते हैं कि कौन है, राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का। तो चंद्रयान वन मिशन के परियोजना निदेशक की बात करें तो इनका नाम हो जाता है फ्रेंड्स मईल Mylswamy Annadurai, option number C हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों तेरह नंबर, चंद्रयान टू मिशन के परियोजना निदेशक का क्या नाम है? अब चंद्रयान टू के, चंद्रयान वन और चंद्रयान टू और chandrayan 3 के परियोजना के निदेशक के नाम पूछ सकता है आप सभी के एग्जाम में, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। राइट आंसर हो जाएगा एन वनिता, एन वनिता हो जाएंगी option number B, M Vanitha. अगला प्रश्न, chandrayan 3 मिशन को निम्न में से किस किस अध्यक्षता में लॉन्चिंग किया जा रहा है? तो इसका लॉन्चिंग दोस्तों किसके अध्यक्षता में किया जा रहा है? तो राइट आंसर हो जाएंगे एस सोमनाथ जी हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न दोस्तों पंद्रह नंबर, chandrayan 3 मिशन के सफलतापूर्वक चंद्रमा पर उतारने पर यह उपलब्धि हासिल करने वाला भारत कौन सा देश बन जाएगा? तो ये दोस्तों देश की बात करें कौन सा बन जाएगा, तो ये चौथा बन जाएगा। देखिए पहली बार, दूसरी बार, तीसरा बार उतारा गया है, लेकिन दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला भारत पहला हो जाएगा, ठीक है ना। लेकिन कई हिस्सों में उतारने वाला ये तीसरा, चौथा स्थान पर हो जाएगा। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर कंफ्यूजन आप सभी को हो सकता है। अगला प्रश्न है कि अभी तक कितने देश चंद्रमा पर सफलतापूर्वक पहुंचने में कामयाब हुए हैं? तो अभी तक दोस्तों आप सभी पता है कि तीन हुए हैं, अभी भारत लगा हुआ है दोस्तों जो कि सफलता पाई लेगा, ठीक है। अभी हम लोग बात करेंगे कि कब वो चंद्रयान मिशन chandrayan 3 पहुंचने वाला है, वहां पर चंद्रमा पर कब लैंडिंग कर जाएगा, ये चीज़ को देखेंगे। अभी इंतजार कीजिएगा थोड़ा सा, क्योंकि इससे भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के लिए इस वीडियो में लिए गए, तो वीडियो को एंड तक जरूर बने रहेगा। खूब से होगा तो दोस्तों और पाँच दस मिनट का वीडियो होगा तो देख करके जाइएगा, ठीक है ना, क्योंकि आप सभी का ये एक प्रश्न आप सभी सिलेक्शन की ओर लेके जाता है। कमिंग एग्जाम में ये प्रश्न पूछे ही जाएंगे। सत्रह नंबर है कि निम्न में से किस आ, किसे मून ऑफ इंडिया, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि मून मैन ऑफ इंडिया के नाम से किन्हें जाना जाता है? तो मून मैन ऑफ इंडिया के नाम से मईल सामी अन्नादुरई को जाना जाता है। इंपोर्टेंट क्वेश्चन वीवीआई मैं बार बार बता रहा हूँ।
अगला प्रश्न है आप सभी का अठारह नंबर, chandrayan 3 मिशन को कितनी लागत के साथ तैयार किया गया? तो chandrayan 3 मिशन की बात करें तो 615 करोड़, 615 करोड़ में इसे लॉन्चिंग किया गया है। अगले प्रश्न पर बात करते हैं उन्नीस नंबर, chandrayan 3 मिशन के चंद्रमा पर पहुंचने का अनुमति समय क्या, अनुमानित समय बात किया जाए कि वो कब तक लगभग में पहुंच सकता है, तो वो दोस्तों 24 से 23 अगस्त को अपना लैंडिंग कर जाएगा अपना मून पर जा करके, ठीक है ना, चंद्रमा पर। अगला प्रश्न बीस नंबर, चंद्रयान 2 मिशन को कब लॉन्च किया गया? तो जो दोस्तों चंद्रयान 2 भी लॉन्चिंग किया गया था भारत की ओर से, वो कब किया गया था? तो 22 जुलाई 2019 को किया गया था, जो कि सफलतापूर्वक नहीं पहुंच पाया था दोस्तों, उसके हार्ड लैंड, लैंडिंग में थोड़ा सा दिक्कत आई थी। 21 नंबर प्रश्न की बात करते हैं कि चंद्रयान मिशन 2 को किस अंतरिक्ष, अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया था? चंद्रयान 2 के बारे में बात किया जा रहा है कि कहाँ से लॉन्च किया गया था, तो ये कहाँ से लॉन्च किया गया था फ्रेंड्स? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अपना ही सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया था, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स आप सभी का 22 नंबर प्रश्न है कि मिशन चंद्रयान 1 को कब लॉन्च किया गया? तो मिशन चंद्रयान 1 की बात करें तो 22 अक्टूबर 2009 को इसे लॉन्च किया गया था, 22 अक्टूबर 2009। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों, अगर आप सभी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी साथ साथ प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो आप तक सबसे जल्द पहुंचे। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं, प्रश्न नंबर 23, chandrayan mission 2 लैंडर का क्या नाम था? तो चंद्रयान मिशन 2 के लैंडर के नाम की बात करें ना तो विक्रम, बी हो जाएगा, विक्रम नाम था। अगला प्रश्न है 24 नंबर, चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी के रक्षा, रक्षा कितनी होती है? आ, नहीं, यहाँ पर फ्रेंड्स आप सभी का होना चाहिए कि अपेक्षा, अपेक्षा होना चाहिए कि न कि रक्षा होना चाहिए, अ, अपेक्षा कह रहा कि चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी की अपेक्षा कितनी होती है, तो ये एक पॉइंट, एक बट्टा में छः होती है, ठीक है ना। अगला प्रश्न है 25 नंबर कि चंद्रयान मिशन 2 अभियान को किस स्थान से लॉन्च किया गया? तो चंद्रयान मिशन 2 के बारे में बात करें तो ये बालासोर, बालासोर से दोस्तों लॉन्चिंग किया गया था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं 26 नंबर, चांद पर कदम रखने वाला पहला इंसान। दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन यार, देख लेना इस चीज़ को कि प्रश्न में एग्जाम पूछेगा भाई, पूछेगा ही पूछेगा, ठीक है ना। तो राइट आंसर नील आर्मस्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न की बात करते हैं, प्रश्न नंबर 27 नंबर, नील आर्मस्ट्रॉन्ग किस अंतरिक्ष यान, यान की सहायता से चंद्रमा पर पहुंचे थे? तो अपोलो इलेवन के सहायता से पहुंचे थे। अगला प्रश्न 28 नंबर की पृथ्वी की सतह से चांद का कितना भाग दिखाई देता है? पृथ्वी की सतह से अगर चांद की भाग की बात करें ना तो ये दोस्तों आप सभी का, आप सभी का कितना दिखाई देता है तो उनहत्तर परसेंट ही दिखाई दे पाता है, ठीक है ना।
अगला प्रश्न है दोस्तों आपसे का उनतीस नंबर कि मिशन chandrayan 3 के रोवर का क्या नाम था? तो मिशन chandrayan 3 के रोवर की बात करें तो प्रयाग, प्रज्ञान था, प्रज्ञान था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है तेर-, तीस नंबर, मिशन chandrayan 3 के मिशन का डायरेक्टर बनाया गया है। तो इनका जो डायरेक्टर है दोस्तों उनका नाम हो जाएगा, आपसे बता दूं कि रितु अकारी घल हो जाएंगे, घल गल धन। रॉकेट वुमन ऑफ इंडिया के नाम से किन्हें जाना जाता है? रॉकेट वुमन ऑफ इंडिया के नाम से किन्हें जाना जाता है फ्रेंड्स? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा रितु कारी घल, धल हो जाएगा। Rocket man of India, rocket man of India के नाम से किन्हें जा, जाना जाता है? तो विक्रम साराभाई या सतीश धवन या के सिवान या तो विक्रम के सिवान को, के सिवान को दोस्तों जाना जाता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों thirty three number, chandrayan mission two mission को आ, कितनी लागत में तैयार किया गया था? तो उसे नौ सौ अंठावन करोड़ में, अठहत्तर करोड़ में दोस्तों लॉन्चिंग किया गया था। अगला चौंतीस नंबर की चंद्र चंद्रमा के वर्ण की विधा को क्या कहते हैं? तो उसके दोस्तों विधा की बात करें ना, तो उसके विधा को बात करें तो किस नाम से जाना जाता है? तो उसे आ, से आ, सेनेलॉजी, सेनेलॉजी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। दोस्तों बस और दस क्वेश्चन या बारह क्वेश्चन बचा है तो उस क्वेश्चन को आप सभी लगा करके जाइएगा, क्योंकि अभी जो आने वाला प्रश्न है आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाएगा, ठीक है ना। और थर्टी फाइव नंबर बात करते हैं कि चंद्रयान टू मिशन को चंद्रमा के किस भाग पर लैंड करना है? तो उसे दक्षिणी ध्रुव पर लैंड करना है, ठीक है ना। अगला प्रश्न है कि चंद्रमा टू के रॉकेट में किस ईंधन का इस्तेमाल किया गया? तो न कि पेट्रोल और न ही सीएनजी और न ही डीजल, इसका प्रयोग किया गया था दोस्तों यू डी एम एच. क्या आप लोग डीजल से तो ले नहीं जा सकते, सीएनजी पेट्रोल एयर कुछ नहीं, ठीक है ना। अगला प्रश्न सैंतीस नंबर कर है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो, इसरो का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? तो ये हो जाएगा आपसे बेंगलुरु, बेंगलुरु में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दोस्तों। आप सभी कहाँ पर हो जाएगा? बेंगलुरु में। अगला प्रश्न है आप सभी का, वर्तमान में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष कौन है? दोस्तों इसरो के अध्यक्ष की बात करें तो ये हो जाएंगे एस सोमनाथ जी हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? एस सोमनाथ जी। अगला प्रश्न उनतालीस नंबर, इसरो के संस्थापक कौन है? दोस्तों इसरो के संस्थापक की बात करें तो विक्रम साराभाई हो जाते हैं, ऑप्शन नंबर ही हो जाएगा। और दोस्तों बात करते हैं चालीस नंबर प्रश्न की, मिशन chandrayan 3 को कितने मॉडुलर हैं? तो दोस्तों इसकी बात करें मॉडुलर की तो चालीस का हो जाएगा राइट आंसर दोस्तों, इसमें तीन मॉडुलर हैं, ठीक है ना, तीन मॉडुलर। दोस्तों अगर आप सभी भी इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे Telegram channel speed education guru official को फॉलो कर लीजिएगा, वहां पर आप सभी को इसका पीडीएफ अपलोड कर दिया गया, जाकर के वहां से आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगता है प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और कमेंट में बॉक्स में दोस्तों लिखिएगा कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में friends, thanks for watching my video.